Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं यमी यमी खीर। जी हाँ, इसके आगे गुलाब जामुन और रसगुल्ले भी बिल्कुल फीके हैं। तो चलिए फिर, यकीन नहीं आ रहा ना, तो देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाएंगे। तो गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने रख दी इसके ऊपर कढ़ाई। अब डालेंगे हम इसमें दूध। तो दूध मैंने लिया है फुल क्रीम, एक लीटर के करीब हम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हाफ मैंने डाल दिया है, हाफ और ऐड करेंगे अभी, तो डाल देते हैं इसमें। तो लीजिए, एक लीटर मैंने इसमें दूध ऐड कर दिया है। और अब हम क्या करेंगे, अब हाफ कप के करीब हम इसमें पानी भी ऐड कर देते हैं। अब आप कहेंगे पानी क्यों ऐड किया है? पानी मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि हमें चावल जो बॉयल करने हैं ना, वो बहुत ही ज़बरदस्त बॉयल करने हैं, क्योंकि पानी इसमें ऐड हो गया है और चावल पकने में समय लगता है। तो पानी जब तक सूखेगा तब तक हमारे चावल बहुत ही बढ़िया पक जाएंगे और जो दूध है वो हमारा क्रीमी क्रीमी बनकर तैयार होगा। तो चलिए फिर इसे मिक्स करते हुए, चलाते हुए दूध को पकाएंगे। तो बॉयल आ, आ गया है, ये देखिए बॉयल बहुत बढ़िया आ चुका है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें थोड़ा सा दूध चाहिए, यानी कि एक टेबलस्पून के करीब दूध चाहिए, जो हमने इसके केसर के धागे लिए हैं इसमें ऐड कर देते हैं ताकि बढ़िया सा कलर केसर का आ सके। तो कलर आएगा इसमें बहुत ही ज़बरदस्त। तो रख देते हैं इसे साइड पर, जब तक पाँच से दस मिनट लग जाएंगे और तब तक हम दूध को पकाना स्टार्ट करते हैं। चावल मैं इसमें अभी ऐड नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा दूध पक जाएगा। इसे मैं दूसरे चूल्हे पर रख देती हूँ और देखते हैं कि आगे हमें और क्या करना है, चावल को किस तरह से तैयार करना है। तो चलिए फिर देख लेते हैं। तो ये देखिए मैंने चावल लिया है वन फोर्थ कप, या आप इसे कह लीजिए कि दो मुट्ठी चावल है। एक लीटर दूध के लिए दो मुट्ठी चावल बहुत होते हैं। तो इस चावल को हमने क्या करना है, अभी तो हमें इसको वॉश करना है। तो डाल लेते हैं इसे बॉल में और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। चावल आप कोई भी इस्तेमाल कीजिए, रेगुलर चावल लीजिए, बासमती चावल लीजिए, टोटा चावल लीजिए, जो भी आपको पसंद है आप चावल ले सकते हैं। तो अच्छी तरह से मैंने ये देखिए धो लिया है चावल को तीन चार बार पानी से, और इसमें अब बिल्कुल एक बूंद पानी नहीं है। तो अब हम क्या करते हैं, अब रखते हैं गैस के ऊपर पैन। पैन मैंने रख दिया, आधा चम्मच के करीब डाल देते हैं इसमें घी, थोड़ा सा मेल्ट कर लेते हैं।
तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं हमारे धुले हुए चावल। और इन चावलों को अब हमें इसे अच्छी तरह से दो से तीन मिनट रोस्ट करना है, भूनना है, जब तक इसके ऊपर घी की अच्छी तरह से कोटिंग ना आ जाए। आप खुद ब खुद देखेंगे कि चावल जब हम भूनना स्टार्ट करते हैं ना, और चावल जब भुनने लग जाते हैं तो उसमें बहुत बढ़िया सी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाती है। तो समझ लीजिए चावल हमारे भुनकर अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं। तो दो तीन मिनट इसे लगेंगे भूनते हुए। तो फ्लेम आप इसकी मीडियम ही रखिएगा, हाई फ्लेम पर मत भुनिएगा, नहीं तो एकदम से कलर चेंज हो जाएगा। तो कलर तो चेंज हमें नहीं करना है, इसे अच्छी तरह से भुनना है। तो इस तरह से भुनकर अगर चावल आप ले रहे हैं और फिर आप देखिए खीर की जो टेस्ट का कमाल है ना, वो आप भुला कर भी भुला नहीं सकते। तो चावल को हमने मिक्सी में अब पीसना है। तो मैं पीस लेती हूँ और दूध मैंने रख दिया है। ये देखिए, चावल को मैंने मिक्सी में अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, टुकड़ा चावल बना दिया है। बासमती चावल था लेकिन उसको टुकड़ा चावल बना दिया है और ऐड कर दिया है दूध में। और अब हमें चावल को अच्छी तरह से इसमें पकाना है। तो फ्लेम मैंने इसकी कर दी है बिल्कुल लो। लो फ्लेम पर आप चावल को पाई पकाइएगा, हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम बिल्कुल मत रखिएगा। दूध भी अपने आप रिड्यूस होता जाएगा और जो पानी है वो भी अच्छी तरह से सूखता जाएगा, चावल हमारा पकता जाएगा और चावल जो बनकर तैयार होगा ना, मैं आपको क्या बताऊँ। और ये देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया ना केसर वाले दूध में। अब ऐड कर देते हैं इसमें। और फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट आप इसमें कोई भी अपने मनपसंद का इसमें ऐड कर सकते हैं। बादाम कीजिए, काजू कीजिए, किशमिश कीजिए, पिस्ता कीजिए, जो भी आपको पसंद है। तो मैं ले रही हूँ काजू और बादाम। तो मैंने थोड़ा सा क्रश कर दिए हैं इन दोनों चीज़ों को। तो अब मैं साथ ही इसमें भी ऐड कर दूँगी दोनों चीज़ें। तो ये मैंने थोड़ा सा गार्निश के लिए रखा है और ये जो है बाकी इसमें ऐड कर देते हैं। ये पहले मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स क्योंकि चावल जैसे जैसे पकेंगे ना तो हमारे ड्राई फ्रूट्स भी पकेंगे और जो हम खीर खाएंगे बनने के बाद तो वो बिल्कुल घुल मिल जाएंगे ये ड्राई फ्रूट, पता भी नहीं चलेगा कि ड्राई फ्रूट है इसमें। तो ये देखिए कम से कम मुझे छः से सात मिनट हो गए थे लो फ्लेम पर पकाते हुए और चावल बहुत बढ़िया तरीके से पक चुके हैं। ये देखिए मैं आपको चेक कराती हूँ। ये चावल का आपने दाना देखा है ना, ये देखिए प्रेस किया तो साथ में ही बिल्कुल प्रेस हो गया, देख रहे हैं ना। बस इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए खीर की। अब हम डाल देते हैं इसमें चीनी। तो ज़्यादा समय नहीं लगता, चावल जब हम इसमें डाल दें और लो फ्लेम पर इसे पकने दें ना तो कम से कम छः से सात मिनट लगते हैं बस। तो चीनी भी मैंने ऐड कर दी है इसमें, हाफ कप, आधा कप या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और मैंने इसमें हरी इलायची का पाउडर भी ऐड कर दिया है फ्लेवर के लिए। अब थोड़ा सा और पकाते हैं।
तो कम से कम दो से तीन मिनट और हो गए हैं। तो फ्लेम इसकी मैंने मीडियम कर दी थी। खीर हमारी ज़बरदस्त तैयार हो चुकी है, बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। क्या मैं आपको बताऊं, इसके आगे गुलाब जामुन रसगुल्ले बिल्कुल फेल हैं। आप बना कर देखिए इस तरह से, जिस तरह से मैंने आपको चावल को रोस्ट करके बताया है ना किस तरह से बनाना है, इस तरह से बना के देखिए। तो ये देखिए कितनी गाढ़ी हमारी खीर तैयार हो गई है। थोड़ी सी ठंडी भी कर लेंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो देख रहे हैं ना आप, तो फ्लेम मैंने कर दिया ऑफ इसकी। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बस इस तरह की चाहिए हमें। अब मैं आपको दिखाऊँ, ये देखिए कोटिंग देखिए कितनी बढ़िया आ गई है। ये देखिए कितनी मोटी कोटिंग आई है ना इसकी, इस तरह की आनी चाहिए। तो समझ लीजिए हमारी खीर बहुत ज़बरदस्त बन गई है। तो अब करते हैं इसे सर्व। तो मैं इसे ग्लासेस में डाल रही हूँ, क्योंकि आप इसे खा कर पिएँ या पी कर खाएँ ये आपके ऊपर है। क्योंकि आप इसे अगर कटोरी में खाएंगे ना तो आपका दिल करेगा और खाने के लिए। तो और खाने के लिए आप ग्लासेस में डालेंगे तो ग्लासेस में फटाफट आप एक घुट में पीने वाले हैं इसे। बस आप बनाकर तैयार कीजिए एक बार। वाह हा क्या बात है। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है आपके लिए ज़बरदस्त यमी यमी Kesariya Chawal Ki Kheer. तो बनाइएगा ज़रूर और मुझे बताइएगा भी। तो आप चाहे कटोरी में खाएं या आप ग्लासेस में पिएं, दोनों ही बढ़िया लगते हैं, खाने में भी पीने में भी। तो मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ इसका टेक्सचर कैसा आया। ये देखिए, ये देख रहे हैं ना आप, इस तरह से बनेगी आपकी खीर। अगर इस तरह से बनाएंगे ना तो यही टेस्ट आने वाला है, यही टेक्सचर आने वाला है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है ना तो प्लीज़ इसे लाइक करना मत भूलिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।